आज है हमारी कंसिस्टेंट स्टडी का अट्ठाईसवां दिन। क्योंकि आज संडे है तो आज होता है फुल टेस्ट डे। अब तक हम तीन फुल टेस्ट दे चुके हैं और आज हमारा है फोर्थ फुल टेस्ट। तो कुछ सवाल जो आ सकते हैं आपके दिमाग में, पहला टेस्ट कहाँ से देना है? तो टेस्ट बुक ऐप पे आप जाओगे तो वहाँ पे चौ पंद्रह तो फुल टेस्ट हैं जो कि मॉक टेस्ट की तरह हैं और बारह हैं PREVIOUSYEARPAPERS, तो टोटल सत्ताईस टेस्ट हैं। प्रेफरेबल ये रहेगा कि या तो आप लेटेस्ट PREVIOUSYEARPAPERS दो या फिर मॉक टेस्ट दो, क्योंकि जब पुराने हो जाएंगे टेस्ट तो उसके अंदर करंट अफेयर के क्वेश्चन जो हैं आपके लिए वो इरिलेवेंट हो जाएंगे। तो ऐसे दस से पंद्रह क्वेश्चन तो आपको इरिलेवेंट से दिखेंगे। तो इसलिए फ़ायदा यह है कि आप मॉक टेस्ट टाइप दो या फिर लेटेस्ट PREVIOUSYEARPAPERS दो। आपके लिए दूसरा ऑप्शन है जीकेपी की बुक से आप फुल टेस्ट दे दो अगर आपके पास टेक्स्ट बुक की सीरीज़ नहीं है तो। वैसे मैं तो कहूँगा टेक्स्ट बुक की सीरीज़ ले लो, कारण इसका यह है कि इकोनॉमिकल है और आपको हर तरह के फुल, फुल टेस्ट मिल जाएंगे इसके अंदर। दूसरा ऑप्शन जैसे आपके पास जीकेपी है, इसके अंदर क्या कर सकते हो आप कि जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें आपको लिंक मिलेंगे ड्राइव के। तो एक THE CIVIL BANDA करके ड्राइव है जिसके अंदर gs के नोट्स पड़े हुए हैं, तो उसके अंदर जीकेपी की बुक मिल जाएगी। तो उसके अंदर तीन तो प्रैक्टिस टेस्ट हैं, बाकी उनतीस PREVIOUSYEARPAPERS हैं, तो टोटल बत्तीस पेपर हैं। तो इनमें से आप दे सकते हो। अ, नुकसान बस इतना है कि थोड़ा पुराने हैं ये, दो हज़ार अट्ठारह, सत्रह, अठारह, उन्नीस के हैं, तो थोड़ा आउटडेटेड हो जाएंगे। लेकिन फुल टेस्ट हम क्यों देते हैं वो अभी आगे पढ़ेंगे, तो लेकिन फिर भी आप इसके दे सकते हो टेस्ट। तीसरा है कि किसी भी कोचिंग का जो आपने टेस्ट सीरीज़ ली हुई है उससे दे सकते हो। तो एक सवाल और बनता है, बनता था यहाँ से स्टूडेंट्स का कि टेस्ट सीरीज़ इतनी सारी देंगे तो टेस्ट ही ख़त्म हो जाएंगे लास्ट में जो टेस्ट देने हैं। तो वो तो यहाँ पे क्लियर हो गया कि सत्ताईस पेपर यहाँ पड़े हैं, बत्तीस पेपर यहाँ पड़े हैं, तो टेस्ट खत्म, ख़त्म तो नहीं होने वाले आपसे। इवन अभी भी इस तरह से भी चलोगे तब भी नहीं ख़त्म होंगे फुल टेस्ट। तो जितने दे सको उतने दो फुल टेस्ट। तो पहला क्वेश्चन कि फुल टेस्ट कहाँ से दे, ओके। अगला क्वेश्चन, सिलेबस कंप्लीट नहीं है, क्या फ़ायदा टेस्ट देने से? ये सवाल कई लोगों के मन में आ रहा होगा। तो इसको ऐसे समझ लो कि दो घंटे का पेपर है, आप डेली लगभग पैंतालीस मिनट से एक घंटा तो आप रीजनिंग कर ही रहे हो, ठीक है। तो इसको ऐसे ही समझ लो कि पैंतालीस से मिनट से एक घंटा आप बीस क्वेश्चन के आसपास करते हो। आज आपके पास मौका है कि पैंतालीस मिनट से एक घंटे तक आप रीजनिंग करो और पचास क्वेश्चन करने की ट्राई करो। दूसरा यह है कि अगर जो आपने सिलेबस कंप्लीट नहीं किया तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि कुछ पढ़ा ही नहीं आपने अब तक। तो gs भी थोड़ा बहुत तो पढ़ा होगा, टेक्निकल भी बहुत थोड़ा बहुत पढ़ा होगा। तो जितनी नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग टेस्ट दे के देखो। मान लो कुछ आपको आता ही नहीं है ना, तब भी टेस्ट दो और उसके अंदर क्या करो, दो घंटे दो और दो घंटे में ये पचास क्वेश्चन सोल्व करने की कोशिश करो। क्योंकि रीजनिंग ऐसी चीज़ है कि किसी ने नहीं भी पढ़ी हो फिर भी बस टाइम उसको मिल जाए तो कर देता है।
अभी तक जो टेस्ट के रिज़ल्ट आए हैं अभी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड के, तो जो एवरेज रहा है वो एवरेज ये रहा है कि 50 से 70 मार्क्स तक बच्चों के आ रहे हैं। कई बच्चों के 120 भी गए हैं, लेकिन 50 से 70 मैं एक बारी के लिए मान सकता हूँ। जो एक सौ चालीस किसी के आगे तो मैंने उसको एवरेज में नहीं लिया। तो 50 से 70 मार्क्स आ रहे हैं बच्चों के। तो जिसके, जिसे कुछ नहीं आता है ना, वो दो घंटे में रीजनिंग क्वेश्चन करो और 45 क्वेश्चन करके देखो, उसके एवरेज के पास ही आ जाएंगे मार्क्स। ठीक है, तो आपके पास मौका है बिना पढ़े उन बच्चों को चैलेंज करने का जो अभी पहले से पढ़ रहे हैं। और जो बच्चे पहले से पढ़ रहे हैं उनके पास मौका नहीं, उन्हें अभी साबित करनी है अपनी एग्जिस्टेंस कि आप एक महीने से पढ़ाई कर रहे हो, अब तो आपको स्कोर बढ़ाना पड़ेगा। आपके पास पूरा पूरा मौका है रीजनिंग में बढ़ाने का, टेक्निकल आप इतना पढ़ रहे हो तो अब तो यार सत्तर से तो ऊपर जाने चाहिए यार, सत्तर तो अब कुछ नहीं है, सत्तर से तो ऊपर जाने ही चाहिए मार्क्स। अगर आप चालीस नंबर भी यहाँ स्कोर कर लोगे तो टेक्निकल में तो तीस और क्या gs में कुछ नहीं स्कोर कर पाओगे। तो सत्तर तो मुझे सभी बच्चों के ज़्यादा चाहिए, सत्तर से तो, और पचास नंबर से ज़्यादा तो उन सब उनके भी चाहिए जिन्होंने अभी अभी स्टार्ट किया है। तो हाँ, सवाल पे वापस आते हैं, सिलेबस कंप्लीट नहीं है तो पहले तो मैंने आपको ये बता दिया। दूसरी चीज़ ये है कि नुकसान आपका कुछ नहीं होने वाला है। पहली बात तो ये है कि नॉलेज एक तो ठीक है, आप यही तो कह रहे हो आपके पास ये फैक्टर नहीं है, लेकिन फुल टेस्ट सिर्फ हम इसलिए नहीं देते कि नॉलेज है कि नहीं है, नॉलेज टेस्ट करने के लिए नहीं। एक्यूरेसी, एक्यूरेसी कहाँ से आएगी? आप डेली क्वेश्चन कर रहे हो, एक्यूरेसी का कैसे पता चलेगा आपको? आपके पास पूरा टाइम होता है, बिल्कुल आप माइंड सेट से बैठते हो, वहाँ पे गलती नहीं करते हो घर पे, लेकिन जब दो घंटे में आप दो सौ क्वेश्चन करोगे तब पता चलेगा ना कितनी एक्यूरेसी है। तो एक्यूरेसी कैसे बढ़ा रहे हो आप? नॉलेज आप बढ़ा रहे हो डेली, लेकिन एक्यूरेसी कैसे बढ़ा रहे हो? एक्यूरेसी फुल टेस्ट से ही बढ़ेगी। स्पीड, स्पीड का कैसे पता चलेगा आपको? इनफाइनाइट टाइम होता है आपके पास घर पे बैठ के जब आप क्वेश्चन कर रहे होते हो, कोई सिलेबस कंप्लीट कर रहे होते हो, स्पीड का कैसे पता चलेगा? दो घंटे में दो सौ क्वेश्चन करोगे तभी तो स्पीड का पता चलेगा। तो अगर जो आपने कुछ नहीं भी किया है तब भी, तब भी तो स्पीड तो आपको बढ़ानी पड़ेगी ना, नॉलेज के साथ साथ स्पीड भी तो चाहिए। तो स्पीड आपको बढ़ानी है तो वो कैसे बढ़ेगी? फुल टेस्ट दे के ही बढ़ेगी। टाइम मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट कैसे सीखोगे? अभी घर बैठ के सिलेबस आप कर रहे हो कंप्लीट, टाइम मैनेजमेंट की स्किल कैसे आएगी आपके अंदर? वो भी फुल टेस्ट से ही तो आएगी। तो फुल टेस्ट आप ये जो दो घंटे दे रहे हो ये इन्वेस्टमेंट है, कोई दो घंटे का नुकसान नहीं है। दो घंटे आप वैसे भी वेस्ट कर दोगे, ठीक है। तो ये सिलेबस दे तो फुल टेस्ट सिलेबस दे दोगे तो क्यों, टेस्ट दे दोगे तो क्या हो जाएगा? टाइम मैनेजमेंट फुल टेस्ट से ही सीखोगे। टेम्पर, वहाँ पे ऐसा भी होता है कई बार कि आपने बहुत पढ़ा है लेकिन ठीक है कोई दिक्कत आ गई, मान लो गुस्सा आ गया, घर पे लड़ाई करके आए हो, फिर पेपर देने आ गए, तो टेम्पर कैसे मेंटेन कर रखोगे? क्योंकि वो तो ज़िंदगी और मौत तो नहीं, लेकिन ज़िंदगी का तो सवाल है आपकी। तो पेपर कैसा भी आए लेकिन आपको अपना एटलीस्ट एवरेज से थोड़ा ज़्यादा ही देना है, क्योंकि प्री है, क्वालिफाई कर जाओगे, एक सौ तीस नंबर पे क्वालिफाई कर जाओगे। तो बस ये है कि किसी दिन बहुत ख़राब भी दिन हुआ वो, तब भी आप पेपर दे पाओ अच्छे से, ये उसका ही तो खेल है। ये टेम्पर ऐसे ही तो मेंटेन होगा आपका, ऐसे ही तो बनेगा आपका जब आप फुल टेस्ट दोगे।
उसके बाद आप कहाँ स्टैंड करते हो ये तो आपको बताएगा ही कि अभी कितने मार्क्स आ रहे हैं आपके, ठीक है। और what are your weakness, weakness के बारे में आपको पता चलेगा कि आपकी दिक्कत क्या है, एक्यूरेसी है दिक्कत या नॉलेज है दिक्कत, कॉन्सेप्ट में दिक्कत है, न्यूमेरिकल में दिक्कत है, ये आपको कहाँ से पता चलेगा? यहीं से पता चलेगा जब आप खुद को टेस्ट करोगे। आपकी दो घंटे की बैठने की सीटिंग है भी कि नहीं, एक घंटे बाद उठ जाते हो, वहाँ पे पेपर दोगे, दो घंटे बैठ के पेपर दे भी पाओगे कि नहीं। तो फुल टेस्ट देने से इतना सब फ़ायदा है, इसलिए फुल टेस्ट स्किप नहीं करना है। और दूसरा, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है या ऑर्डर है, जो भी मानना है वो मान लो, दो घंटे मतलब दो घंटे, अगर एक घंटे बाद उठ जा रहे हो तो उसका फुल टेस्ट का कुछ मतलब नहीं है। दो घंटे का टेस्ट है तो दो घंटे बाद ही उठोगे। अगर एक घंटे में कंप्लीट हो गया ना तो बाकी के एक घंटे चेक करो जो किया है वो सही किया है कि नहीं। इतने सिली मिस्टेक करते हो आप लोग, तो सिली मिस्टेक कैसे करेक्ट होंगी? दोबारा से चेक करोगे उसे तभी तो, या तो एक बारी में सही करो या फिर दोबारा से उसे चेक करो। अगर जो आपके पास इतना टाइम बच गया है तो जितना किया है एटलीस्ट मान लो सौ क्वेश्चन आपने अटैम्प्ट कर दिए तो सौ क्वेश्चन को चेक करो ना। अटैम्प्ट तो आपने इसलिए किया है ना क्योंकि आपको आते हैं वो क्वेश्चन, तो बाकी के टाइम सौ क्वेश्चन चेक करो आप कि आपने सही करे कि गलत करे। तो दो घंटे दिए हैं तो दो घंटे पूरे बैठ के आपको देने हैं टेस्ट, ठीक है। और इस टेस्ट को बिल्कुल ऐसे ही देना जैसे आपका SSC JE का 2022 का एग्ज़ाम है ये। अगर इस हिसाब से दोगे तभी वहाँ पे अच्छे से पेपर दे पाओगे। अगर इसको एज कैजुअली दोगे तो वहाँ पे भी कैजुअली रहोगे, एक माइंडसेट नहीं बन पाएगा आपका एग्ज़ाम देने का। अब ये फुल टेस्ट डे है तो इसको कैजुअल मत ले लेना, सिर्फ दो घंटे का टेस्ट होगा। उसके बाद आपको क्या करना है वो समझो। दो घंटे का टेस्ट है तो तीन से चार घंटे एनालिसिस होगा इसका, पेपर का। एनालिसिस कैसे करना है वीडियो बना चुका हूँ, उस पर आपने देख भी ली होगी वो, तो उसके हिसाब से एनालिसिस करना है। चार घंटे पाँच घंटे भी लग जाए एनालिसिस में तो करना इसको। अब जिन लोगों ने फुल टेस्ट वन टू थ्री दे रखा है और एनालिसिस छूट गया है तो आज, आज के दिन आप उन सब के एनालिसिस भी करोगे। जो रीजनिंग के पचास क्वेश्चन होंगे उनको आप एक अलग से डायरी, एक पेज, एक पेपर या फिर एक कोई कॉपी में नोट करोगे जो आपसे नहीं हुए, जो आपसे नहीं होंगे आप उनको लिखोगे वहाँ पे, क्योंकि लॉजिक जो होते हैं वहाँ पे सेम टू सेम वैसे ही आते हैं, ठीक है। आपने लॉजिक सब याद कर लिया कि सीरीज़ इस तरह की ही बन रही है तो आप बाद में भी क्वेश्चन कर पाओगे। तो जो नहीं आ पाए उनको लिख लोगे आप रीजनिंग के क्वेश्चन। gs के क्वेश्चन जो होंगे उनको आप नोट डाउन कर लोगे, मतलब जो आपने नोट शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं उनमें आप नोट डाउन कर लोगे। और टेक्निकल को भी जो कॉन्सेप्ट है उनको सीखोगे कल के कल ही, जो आपके पास नए टेस्ट नए आए हैं। बाकी आपको पता ही है फुल टेस्ट एनालिसिस कैसे करना है। तो कल के क्या काम है, पहला फुल टेस्ट दोगे आप और दो घंटे हैं तो दो घंटे हैं, एक मिनट भी पहले नहीं उठना है। दूसरा, इस फुल टेस्ट को एनालिसिस एनालाइज करोगे। तीसरा, जो आपने पहले फुल टेस्ट दिए दिए हैं, पहला दूसरा तीसरा, उनको एनालिस एनालाइज करोगे फिर से, क्योंकि मुझे जहाँ तक यकीन है बहुत कम लोगों ने पूरा फुल टेस्ट एनालाइज एनालाइज किया होगा। तो ये संडे का दिन संडे छुट्टी की तरह नहीं लेना है, एनालिसिस करना है पूरा। और उसके बाद जब टाइम बच जाए तब जाके आपको gs का रिवीजन करना है कल को।
अब आपको कोई डाउट है तो या तो कमेंट सेक्शन में नीचे बता देना, या फिर THE CIVIL BANDA मेरा ऑफिशियल INSTAGRAM हैंडल है, वहाँ पे आप मुझको मैसेज कर देना। That's all for this video, all the best to you all कल के एग्ज़ाम के लिए। Thank you.